असलाम अलेकुम, क्लास सेवेंथ क्लास सेवेंथ हम चैप्टर करने हैं स्कॉयर रूट और पॉजिटिव नंबर आज हम करेंगे एक्सरसाइज 5.2 अब देखें, हम ने ये कहा कि नेश्रल नंबर्स में कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं कि आप उन्हें exponential form with exponent 2 लिख सकते हैं for example, जैसे 25 है तो 25 को आप exponential form में कैसे लिखेंगे 5 square, ठीक है तो अब ये तो exponential form with exponent 2 हो गया लेकिन हमें अगर ये कहना हो कि 25 किसका जो है वो square है तो उसे कैसे कहेंगे उसे हम कहेंगे 25 का square root क्या है क्या कहेंगे 25 का square root क्या है ये, इसे ऐसे कहेंगे ये जो sign है ये, ये square root है ये क्या है square root है इसे कहते हैं अब इसके अंदर जो ये number है इसे कहते हैं radicand राडिकन और इस साइन को कहते हैं राडिकल सिंबल राडिकल सिंबल या राडिकल साइन तो अब अगर suppose हमारे पास नमबर है suppose हमारे पास है 64 अब हमें ये कहना है कि 64 किसका square है तो हम इसे कैसे कहेंगे 64 का square root क्या है ठीक है ऐसे कहेंगे इसे तो अब आपके exercise 5.2 का first question जो है find square root of each of the following अब यहां आपको number दे रखें उनका आपने square root मालूम करना है अब एक मैं आपको करके दिखाती हूँ अब question आपके पास find square root of each of the following और number इस तरह दे रखा है 25 तो अब इसका square root मालूम करना है तो आपने क्या करना है is equal to लगाए radical sign लगाए और इसके अंदर radical 25 लिखे इसको पढ़ेंगे हम 25 का square root इसे ऐसे कहेंगे अब इसको किस तरह करेंगे देखिए 25 किसका square है 5 का तो यानि इसका मतलब है 5 multiply 5 2 time लिखा जाएगा अब इस pair में से 1 को बाहर निकाल लेंगे तो आप कहेंगे कि 25 का square root है 5 actual यहां कुछ नहीं है इस sign के अंदर तो कहीं छुपावा होता है इसके अंदर 2 2 का मतलब यह होता है इसे index बोलते 2 का मतलब यह होँआ कि अंदर जो भी जो भी radicand है उसके आपने multiplicative factor ऐसे करने है 2 factors हो उसके multiplicative same 2 factor हो तो उनमें से एक आप बाहर निकाल लेंगे इसका मतलब यह होता है ठीक है तो यानि 25 था 25 के 2 multiplicative factor जो है वो क्या है 5 multiply 5 एक आपने बाहर निकाल लिया यह आपका answer हो गया इस तरह इसे solve करना है और अगर suppose आपके पास question इस तरह दे रखा हो जैसे suppose a square या suppose आपके पास है 36 square आप कैसे करेंगे इसे पहले वही radical sign के साथ लिखिए यानि इस तरह लिखिए इसे अब जब यह square है तो यहाँ पर भी ऐसी लगेगा इसका मतलब यह हुआ कि अब यह 36 two times multiply 36 ठीक है फिर इस square में से एक बाहर आजाएगा यह answer हो किया तो हम कहेंगे कि 25 का square root है 5 इसी तरह 36 square का square root है 36 ठीक है अब इसका next question है find square root by factorization and division method अब कोई भी अगर आपके पास number दे रखा है उस number का square root अब यह तो छोटा सा था था ना तो आपने करके निकाल लिया लेकिन अगर suppose आपको कोई बड़ा number दिया हुआ है अब उसकी factorization करकर भागादा फिर square root देखिए मैंने एक आपी की book से ले लिया है question number question number b का 8 ठीक है अच्छा अब इसकी prime factorization करते है 2, 3, 0, 4 अब देखिए यह देखने से पता चला है कि 2 से जा सकता है 2, 1 time is 2 2, 1 time is 2 2, 5 time 10 और 2, 2 time 4 ठीक है अब उसके बाद फिर 2 से जा सकता है 2, 5 time 10 और 2, 7 time 14 और 2, 6 time 12 अब किस से करते हैं अब अगर 3 से करें से 2 से ही कर लेते हैं 2, 2 time 4 और 2, 8 time 16 और 2, 8 time 16 ठीक है फिर 2 से कर लेते हैं 2, 1 time 2 2, 4 time 8 और 2, 4 time 8 ठीक है अच्छा अब इसके बाद हम करते हैं फिर 2 से कर लेते हैं 2, 7 time 14 और 2, 2 time 4 ठीक है अब इसे कर लेते हैं देखें प्यार बनते जा रहें ये प्यार हो गया ये प्यार हो गया अब 2 से करते हैं 2, 3 time 6 और 2, 6 time 12 ठीक है तो ये प्यार बन गया सही अब उसके बाद 3, 1 time 3 और 3, 2 time 6 और 3, 4 time 12 और तो ये भी प्यार हो गया 2, 2 time 4 और 2, 1 time 2 ये 2 का भी प्यार हो गया अब second time आपने क्या करना है कि ये जो आपने प्यार बना लिये हैं अब इसे under root के अंदर आप ये सारे प्यार लिखेंगे देखिए 2 के कितने प्यार बने 1, 2, 3, 4 4 प्यार बने 1, 2, 3, 4 इससे कोई फाक नहीं पड़ता अगर आगे पीछे मैंने पहले 3 कॉपी करने के बजाए 2 कर लिया इससे कोई फाक नहीं पड़ता 3, multiply 3 ठीक है? देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 टाइंग जा है वो 2 है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 2 टाइंग 3 है ठीक है? आप देखिए अब आप इसके प्यार बनाईए ये देखिए ये एक प्यार हो गया ये एक प्यार हो गया ये एक प्यार हो गया अब आपने क्या करना है इस एक pair में से एक बाहर आ गया multiply का sign आएगा फिर एक बाहर आ गया फिर multiply का sign आएगा फिर एक बाहर आ गया फिर multiply का sign फिर एक बाहर आ गया और इसी तरह एक ये बाहर आ गया अब ये रेडिकल का साइन जो है सिंबल जो है कि हट जाएगा ठीक है 2, 2 टाइम 4 4, 2 टाइम 8, 8, 2 टाइम 16 और 16, 3 टाइम 48 इसका मतलब ये हुआ 2304 का square root है 48 ये method पूरा है आपका prime factorization से यानि factorization method है ये हापकी factorization method अब division method कैसे होगी इसको भी मैं यहीं पर अभी बता जिती हूँ आपको ठीक है अब इसका division method देख में आप ये देखिए आप इस number को इस तरह रखेंगे 2304 अब इज़र right side से इसके pair बनाएंगे कैसे ये देखिए एक ये pair हो गया एक ये pair हो गया आप इसे देखिए एक एक digit को लेके हमने नहीं करना पूरे pair को लेके divide करना है अब हमें divide में इस बात के ख्याल रखना है आपको पता है कि quotient और divisor ये दोनों multiply जब होते हैं तो यहाँ वाला number आता है division में ऐसी होता है तो अब हमने क्या करना है जो divisor होगा वही quotient होगा इस बात को यार रखना है जो divisor होगा वही quotient होगा आप देखिए 23 अगर हम 23 को अगर हम 2 को करेंगे तो वो तो नहीं होगा 2 2 time 4 होगा तो वो तो बहुत ही कम हो जाएगा अगर हम 5 5 time करते हैं तो यहाँ जादा हो जाएगा तो इसका मतलब है अब हम 4 से करें यानि यहाँ पर अगर divisor 4 होगा तो इसका मतलब है quotient भी हर हाल में आप 4 ही रखेंगे 4 4 time 16 minus कीजिए line लगाए अब देखिए 13 में से 6 को minus किया क्या बचेगा आपके पास 7 ठेके आप 1 में से 1 जाएगा कुछ भी नहीं बचेगा अब यहाँ क्या करना है जब आपने 4 यहाँ पर divisor रखा है और यहाँ पर quotient भी 4 ही रखा है इस 4 में मजीद 4 add करेंगे यानिके जो divisor होगा वोई add भी हो जाएगा तो क्या हो गया 4 of 4 8 हो गया यह ठेके अच्छा आप यहाँ से पूरा pair नीचे आएगा पूरा pair यहनके यह पूरा यह यह पूरा नीचे आएगा ठेके यानि 0 4 कितना हो गया यह नमबर 704 अब यहाँ पर जो भी आप यहाँ रखेंगे वो ही यहाँ रखेंगे ठेके अगर suppose यहाँ पर मैं 1 रखती हूँ तो इसका मतला मैं यहाँ भी 1 रखूँगी तो यह हो गया 81 81 वन टाइम 81 यह तो बहुत कम हो जाएगा अगर हम यहाँ ऐसा करते हैं कि हम यहाँ 2 रखके देखते हैं ठेके क्योंकि यहाँ 4 आ रहा है न तो 2 रखके देखिए 2 तो देखे यह हो गया 82 और लेकिन अभी जो आपने रखा है वो आपने वो आपने यह वाला रखा है तो यानि 82 2 टाइम 82 2 टाइम कितना बनेगा 164 यह तो बहुत कम है तो अब यानि यहाँ ज्यादा आपने कोई नंबर रखना है ठेके तो अब जब ज्यादा रखना है तो इसका मतलब है हम यहाँ 8 रखके देखते हैं ठेके आपके देखिए 88 यहाँ 4 से पता चल रहा था लेकिन मैं कर-कर करके आपको इसलिए बतारी हूँ कि आपको समझ आजाए बात आप देखें ये हो गया 88 और ये तो आप कर चुके ने इसकी तो multiplication तो अब 8 से करना है आपने ठीक है तो 88 8 time देखें वोई आगया नंबर ये लिजे minus खतम क्या आगया 48 48 क्या गया 48 यानि आप आप किस तरह करेंगे under root 2,3,0,4 और क्या निकला बाहर 48 ये answer इस तरह करेंगे से ये कौन सा method है ये आपको है division method आप इसका एक और करके आपको दिखाती हूँ 4,3 4 पहले हम इसका division method कर लेते हैं ये देखिए 4,3,4 आप देखिए पेर किदर से बनेगा यहां से पेर बनेगा तो ये अकेला रह गया तो इसको यू करके लिखेंगे ठीके अब इसे कीचे 4 है ना तो आपको आराम से समझ में आ रहा है 2,2 time क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा जो divisor होगा वो ही question होगा इसको याद रखना है बात को आपने ठीके minus खतम कुछ भी नहीं बचा अब यही 2 जो divisor है वो ही plus हो जाएगा इसके अंदर 2 और 2 4 अब आपने क्या उतारना है पूरा 34 उतारना है सही है पूरा 34 नीचे उतारना है अब 4 अब किस से दें कि यह आई रहा है 34 आपका यह sorry यह 34 नहीं यह 84 है नहीं गलत इसको कॉपी कर गई यह 84 है 34 में तो नंबर ही कम होता क्योंकि अगर यहां 1 भी लगाते तो कम हो जाता यह उससे पॉपी करने में मिस्ट्रेक हो गई थी यह 484 है अच्छा अब देखिए अब हमें नजर आ रहा है यहां 4 है तो इसका मतलब है अगर यहां 2 रखेंगे अब यहां 2 रखा है तो इसका मतलब है हमें यहां पर भी 2 रखना होगा ठीक है यह मैंने अलग पैन से इस वज़े से लिखा ता क्या आपको पता चले वो यह वाला स्टैप का 2 है यानि अब 42 को 42 को multiply करेंगे हम इस 2 से ठीक है तो आब answer देखते हैं क्या आता है answer यह देखें आगे 84 ठीक है तो यह है आपका division method आप इसे लिखना कैसे है आप इसे लिखेंगे इस तरह अंडर रूट 484 क्या आया इसका रूट इसका square रूट आया 22 यह answer ठीक है अच्छा आप इसके बाग इसकी देखते हैं प्राइम फेक्टराइजेशन 484 नजर आ रहा है किस से कर सकते हैं डारेक्ट 2 से कर लिजे 2 2 time 4 और 2 4 time 8 2 2 time 4 फिर 2 से कीजे 2 1 time 2 2 2 time 4 2 1 time 2 देखें 121 हमें नजर आ रहा है 121 किस table में आता है 11 में आता है 11 11 time is 121 अब इसकी फेक्टराइजेशन क्या बनी उसको रेडिकल साइन में लिख लीजे क्या बनी इसकी फेक्टराइजेशन पहले तो आप इसे नमबर को लिखेंगे 484 फिर इसकी फेक्टराइजेशन लिखेंगे क्या बनी 2 multiply 2 multiply 11 multiply 11 फिर इसमें से क्या आप बहार निकालेंगे? यह यह प्यार है और यह प्यार है ना? तो यानि एक 2 बहार आगिया आपके पास और एक 11 बहार आगिया और क्या हुआ यह 11 2 टाइम is 22 वो ही आगया answer जो आपका division method से आये था इस तरह करेंगे सर। अब आईए question number आपका है C अब C में देखिए आपको mixed fraction भी दे रखा है यानि fractional है ये काम आप आप इसे fraction में किस तरह करेंगे एक question आपका ले लेती हूँ जैसे ये हमारे पास है mixed में ले लेती हूँ ताकि असानी से समझ में आजा question number 6 है 3 whole 13 upon 36 3 whole 13 upon 36 देखिए पहले तो इससे सबसे पहले आपने करना क्या है mixed fraction से आप इसे proper game proper जिसमें भी हो आप उसे पहले convert करेंगे ठीक है अब आप देखिए 36 3 time 36 3 time is 108 108 108 में 13 को plus कीज़े 121 121 upon क्या आगया 36 आता है ना यह करना यह mixed fraction था अब इसे आपने improper fraction में कर लिया किसमें कर लिया improper fraction improper fraction कौन सा होता है जिसमें denominator छोटा होता है और numerator बड़ा होता है ठीक है अब पहले आप 121 की factorization कीज़े हमें पता 11 11 time is 121 ठीक है यह लिजे यह हो गई ठीक है अब उसके बाद आपने क्या करना है 36 की कीज़े 36 2 1 time 2 8 time 2 9 time 3 3 time और 3 1 time ठीक है अच्छा अब क्या करना है आपने आप इसे इस form में यह देखिए जब आपने इसकी यह आपको factorization निकालनी है इसे के पहले आपने क्या करना है क्योंकि square root मालू करना है तो इसका square root इस तरह लिख देंगे इस तरह लिखने के बाद आप इसको उपर वाले को अलैदा भी लिख सकते हैं और नीचे वाले को इस तरह अलैदा भी लिख सकते हैं ऐसे लिख लेंगे ठीक है अब इसकी factorization मालू करेंगे करने के बाद आप इसमें इसकी जो factorization होई है क्या होई है 11 multiply 11 और इसकी क्या होई है 2 multiply 2 multiply 3 multiply 3 ठीक है तो अब इसको आपने क्या करना है यह देखे 11 बाहर आया है यहां पे और यहां पे क्या बाहर आया 2 multiply 3 एक spare में से और एक spare में से ले लिए आपने बाहर क्या answer आगया आपके पास आपके पास answer आगया 11 upon 6 ठीक है यह improper fraction है अब इसे mix में अगर आप shift करेंगे तो देखिए 6 2 times जाएगा 6 1 time is 6 कितना बचा 5 5 तो क्या आगया आपके पास यह quotient आपका whole number में आ जाएगा remainder यहां आ जाएगा और devisor यहां आ जाएगा यह आपका answer हुआ 1 roll 5 upon 6 देखिए पूरा यह pattern आपने follow करना है काम करते हुए ठीक है गौर से देखिए क्या किया है पहले मैंने सबसे पहले mix fraction था उसको किस में convert किया है आपने improper fraction में ठीक है फिर उसके बाद उसके उपर radical sign लगाया है फिर उपर वाले का radical sign अलैदा कर लिया नीचे का अलैदा कर लिया फिर उसके बाद उसकी factorization prime factorization मालूम करना है फिर उसके बाद उस factorization को आपने radical sign में रखना है फिर उसके बाद एक pair में से एक बाहर निकाल लेना है और आगे मजीद अगर divide हो रहा है तो mixed fraction में answer लिया है ठीक है तो यह इस तरह आपने करना है यह तो आपका है factorization method अब इसी को आप किस तरह करेंगे उसमें division method में अब इसको कैसे करेंगे वो मैं बता रही हूँ आप देखे क्या करना है division method में वो ही आपने इस तरह करना है 121 को यहां रखिए आप pair बनाने यह देखे यह एक pair बन गया right से आपने करना है यह pair बन गया यह केला हो गया ठीक है अब इसका बालूं कीजे देखे जो quotient होता है वो ही आपने divisor रखना है ठीक है 11 time is 1 minus cancel हो गया ठीक है अब इसमें यही divisor plus हो जाएगा क्या आगया 2 आगया अब यह पूरा pair यहां उतार लीजे अब नजर आ रहा है कि अगर इसे one time करेंगे अब इसे अगर one time करेंगे तो यह देखे यही वापिस आ जाएगा है न तो यानि 21 one time is 21 ठीक है minus यह लीजे हो गया अब 36 का करना है आपने 36 ठीक है pair बनाएए यह लीजे ठीक है pair बन गया अब यह हमें नजर आ रहा है पूरा 36 किस में आता है जो quotient होगा वो ही divisor होगा 66 time is 36 minus यह लीजे हो गया अब इसे क्या करना है देखे 121 का क्या आया आपके पास 11 तो यहां आपने एकना है 11 और 36 का आपके पास क्या आया है 6 और जब आप mix fraction से करेंगे तो क्या answer आएगा 1 whole 5 upon 6 division method को इस तरह करना है बिल्कुल यही pattern follow करेंगे और जो अपने teacher को follow करता है वो फिर बहुत सीखता है और जो अपने अपनी चलाते हैं बच्चे उनकी गलतियां होती हैं फिर ठीक है तो यह आपका था question C कि मिल्कुल यही तरह कि यही पिलीजक करेंगे कि एक स्राइब शेड़ों आपने छोजन में लोज़ों में लोज़र हैंentड 그 तो तो बहु़रा हैं थाजरों में वहज़र Hm非常 है पज़र हैं लो इसस राव drilling Lao में लोगने हैं इनिरा हैं लोी झाल झाल